हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel COMPETITIVE FUNDA पर। दोस्तों इस वीडियो में मैं एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ आप सभी को बताने वाला हूं। दोस्तों, कांस्टेबल भर्ती पर सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत बड़ा फैसला आया है, उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, 2013 की कांस्टेबल भर्ती थी और उसका जो एक केस था वो सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था, तो उस पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है और उसके बारे में मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि जो फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सामान्य श्रेणी पर सिर्फ अनारक्षित वर्ग का ही हक नहीं। तो इसका मतलब यहाँ पर ये था कि 2013 में जो भर्ती आई थी उसमें जो चयन हुए थे वो पीएसी और फायर की जो वैकेंसी थी वो खाली रह गई थी और उसमें जो है तीन हज़ार दो सौ बानवे पद खाली रहे थे और उन पदों को भरने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था जिनको भरा गया था। और इन पर जो है आरक्षण को लेके थोड़ा सा मुद्दा था जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट में इसको चैलेंज किया गया था। तो उसी से रिलेटेड ये न्यूज़ है। चलिए इसमें देख लेते हैं इसमें क्या कहा गया है। तो इसमें बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को एक अहम फैसला में कहा कि मेरिट के आधार पर सामान्य श्रेणी की जगह बनाने वाले आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के चयन पर सवाल नहीं उठाया जा सकता। सामान्य वर्ग के छात्र पर कतई दावा नहीं कर सकते कि उनकी जगह मारी गई है। शीर्ष कोर्ट के फैसले में साफ है कि अनारक्षित वर्ग के लोग को दावा नहीं कर सकते कि सामान्य श्रेणी की सीटों पर सिर्फ उनका ही अधिकार है। जस्टिस यू यू ललित को तीन सदस्यीय पीठ जो थी उसमें राज्य सरकार द्वारा शीर्ष कोर्ट के पूर्व आदेश के अनुरूप भर्ती की गई। अगर किसी अभ्यर्थी का चयन पूर्व में भले ही आरक्षित पदों पर हुआ हो, लेकिन वह मेरिट के आधार पर सामान्य कोटे में चुने जाने का हक रखता है, तो उसके चयन की चुनौती नहीं दी जा सकती। पीठ ने कहा, राज्य सरकार द्वारा की गई इस कवायद को गैरकानूनी और अवैध नहीं ठहराया जा सकता। उत्तर प्रदेश में 2019 में जो है तीन हज़ार दो सौ बानवे पीएसी कांस्टेबल और फायरमैन की भर्ती के लिए कोर्ट ने एक जायज जो है कोर्ट ने उसको जायज़ ठहराया है। और ये भर्ती वर्ष 2013 में जो इकतालीस हज़ार छः सौ दस कांस्टेबल भर्ती आई थी उसी का हिस्सा है। उसमें 2015 में उसका रिजल्ट घोषित हुआ था जिसमें अड़तीस हज़ार तीन सौ पंद्रह लोगों का चयन हो पाया, जिसमें तीन हज़ार दो सौ बानवे पद खाली रह गए जिनको 2019 में जिन पर परिणाम घोषित किया गया। और परिणाम इसमें हुआ क्या कि सामान्य वर्ग के कुछ जो छात्र थे उनका सुप्रीम कोर्ट में याचिका देकर कहा था कि आरक्षित वर्ग के नौ सौ अट्ठावन जो छात्र हैं शुरुआत में आरक्षित कोटे में चयन हुआ था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद जो तीन हज़ार दो सौ पचानवे पदों के लिए जो भर्ती प्रक्रिया के तहत 11 नवंबर 2019 को जो सूची जारी हुई, इनमें इन लोगों को मेरिट के आधार पर सामान्य वर्ग में जगह दे दी गई। तो जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि ओबीसी या एससी का कोई भी कैंडिडेट अगर मेरिट अच्छी होती है तो वो अनारक्षित सीट जो होती हैं उनमें भी सिलेक्ट हो जाता है। तो वैसा ही हुआ था, लेकिन इसको लेकर जनरल के कुछ कैंडिडेट थे, उन्होंने याचिका डाली थी कि अगर उनको जनरल अनारक्षित सीट पर लिया जा रहा है तो ऐसे में उनकी जो चयन है नहीं हो पा रहा है, मतलब वैकेंसी, और उनको आरक्षण श्रेणी में नहीं लिया जा रहा है। साथ ही साथ इनका ये भी कहना था कि जो जिनका चयन पहले ही आरक्षित कोटे में हो चुका है उनका जो है आर उनको ओपन कैटेगरी के तहत एडजस्ट नहीं किया जा सकता। इस लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने उनकी याचिकाओं और दलीलों को खारिज करते हुए याचिका पे मेरिट का अभाव बताया और उन्होंने यही कहा कि जो ओबीसी कैंडिडेट हैं या एससी एसटी कैंडिडेट हैं वो अनारक्षित श्रेणी में चयन हो सकते हैं। ठीक है, तो यही बहुत बड़ी न्यूज़ थी कांस्टेबल भर्ती से संबंधित, जो कि 2013 की जो एक भर्ती थी और उस पर जो अभी 2019 में रिजल्ट जारी हुआ था उसके खिलाफ अपील की गई थी, उसको सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, जय हिंद।